अस्सलाम वालेकुम, I am clinical dietitian Ayesha Nasir and I work at Holistic Care. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि Nend Pori Na Hone Se Wazan कैसे बढ़ता है। मेरे पास जो लोग आते हैं अक्सर आके कहते हैं हम अपनी कज़न से, हम अपनी बहनों से कम खाते हैं लेकिन हमारा वेट बढ़ता जा रहा है। और जब वजह देखते हैं तो पता चलता है जी पूरी रात हम जागते हैं, पूरा दिन हम सोते हैं, सुबह फजर पढ़ के हम सोते हैं और दोपहर को ज़ोहर के टाइम हम उठ रहे होते हैं। इसकी वजह से हमारा हमारी जो वेट है उस पर क्या इफ़ेक्ट होता है आज मैं आप लोगों को बाकायदा समझाने वाली हूँ। देखें, Nend Pori Na Hone से हमारा एक हार्मोन होता है ग्रेलिन जो ज़्यादा बनना शुरू हो जाता है। अब ग्रेलिन करता क्या है? ग्रेलिन बेसिकली हंगर हार्मोन है। जब वो ज़्यादा बन रहा है तो आपको भूख ज़्यादा लगती है, भूख ज़्यादा लगती है, आपकी हंगर बढ़ा देता है, आपको सिग्नल देता है ईट, मतलब आपको मुसलसल बॉडी में सिग्नल आ रहा होता है खाओ, आप उस आप उस सिग्नल की वजह से मुसलसल खा रहे होते हो और जिसकी वजह से weight gain होता है। लेप्टिन, आप कम सोते हो तो लेप्टिन निकलना बंद हो जाता है। लेप्टिन हार्मोन जो है वो कम बॉडी में बनता है। अब लेप्टिन का क्या काम है, वो आपको कहता है स्टॉप, खाना बंद कर दो। ग्रेलिन आपको कहता है और खाओ, वो ज़्यादा बन रहा है बॉडी में। लेप्टिन कहता है स्टॉप, खाना बंद कर दो, वो बॉडी के अंदर कम बनना शुरू हो गया। जिस लेप्टिन का काम है हंगर को सप्रेस कर देना, आपकी भूख को कम रखना, आपको स्टॉप सिग्नल देना कि बस कर दो, पेट भर गया है, और आपके वेट को मेंटेन करना। अब ये जिसने आपके वेट को मेंटेन करना है वो कम हो गया और ग्रेलिन जिसने आपका weight gain कराना है वो बढ़ता जा रहा है जैसे जैसे आपकी नींद कम होती जा रही है। अगर आप आठ घंटे की नींद नहीं ले रहे या आपका स्लीप हार्मोन रिलीज नहीं हो रहा सही तरीके से, स्लीप हार्मोन डिस्टर्ब हो गया है क्योंकि आप पूरा दिन जाग रहे हो, पूरा दिन सॉरी पूरा दिन सो रहे हो, पूरी रात जाग रहे हो, तो उसकी वजह से स्लीप हार्मोन डिस्टर्ब होता है जो कि कहीं ना कहीं ग्रेलिन और लेप्टिन का इम्बैलेंस कर देता है। अब ग्रेलिन और लेप्टिन का इम्बैलेंस हो गया है, अगर ग्रेलिन मुसलसल सिग्नल देगा खाओ खाओ खाओ, और लेप्टिन है नहीं जो आपको कहे कि रुक जाओ। एक तरफ से नुकसान हो रहा है, दूसरी तरफ से लेप्टिन के ना होने की वजह से आपको ये कोई कहने वाला और समझाने वाला भी नहीं है कि बंद कर दो। एक है वो आपको कहे जा रहा है खाओ खाओ, और दूसरा जिसने मना करना है कि बस कर दो वो बॉडी में है ही नहीं, जिसकी वजह से आप ज़रूरत से ज़्यादा खाते हो। आपकी भूख, आपको लग रहा होता है कि हम बाकियों से कम खा रहे हैं, बाकी अगर थ्री मील्स ले रहे हैं तो आप फाइव मील्स ले रहे होते हो और आपको पता भी नहीं चल रहा होता। इवन अगर आप कम भी खा रहे हो तो ग्रेलिन लेप्टिन का कहीं ना कहीं इम्बैलेंस हुआ हुआ है, क्योंकि हार्मोनल इम्बैलेंस वहीं से शुरू हो गया है आपका जब आपने रात को जागना शुरू किया है। स्लीप हार्मोन वहीं से आपका मेलाटोनिन वहीं से डिस्टर्ब हो गया है जब आपने पूरी रात जागना और पूरे दिन में सोना शुरू किया है। तो ये बड़ी वजह बनती है आपके वेट के बढ़ने की। मैं फिर समझा दूं कि जिस हार्मोन ने कहना है कि बस कर दो, पेट भर गया, वो है ही नहीं। जिसने कहना है और खाओ, वो बॉडी में ज़रूरत से ज़्यादा है। तो आप ज़रूरत से ज़्यादा कहीं ना कहीं खा रहे होते हो, अक्सर लोग पूरी रात जब जाग रहे होते हैं तो वो बिंजिंग कर रहे होते हैं। अब इस चीज़ को भी मैं समझती हूँ कि मैं आपसे कहूँ कल सुबह आठ बजे उठ के बैठ जाओ, ये पॉसिबल नहीं होता। सबसे पहला स्टेप ये होता है कि आप जितनी देर, जैसे लेट से आप सुबह फजर के टाइम पे सोते हो तो आप पहली कोशिश ये करो कि आप उठना जल्दी शुरू कर दो। आप फजर पे सो रहे हो ठीक है, फजर तो हम मिस नहीं कर सकते, आप उठो जो मर्ज़ी हो जाए, आपने उठना नौ दस बजे है। अगर आप यहाँ से स्टार्ट कर दोगे, एक हफ़्ता नौ दस बजे उठना शुरू कर दोगे तो रात की रात को आपको खुद ही टाइम पे नींद आ जाया करेगी। और जो हमारी वो एक्टिविटी चल रही होती है ना कि हमने पूरी रात बैठ के टीवी देखना है, हमने कोई मूवी डाउनलोड करके पूरी रात बैठ के मूवीज़ देखनी है, वो आप दिन में भी कहीं ना कहीं कर सकते हो। वैसे तो बेहतर है कि आप और खुद अपने जो इमोशंस हैं या आप जो अपने फ़ारिग टाइम है और बहुत सारी अच्छी और हेल्दी एक्टिविटीज़ में स्पेंड करो, लेकिन मैं समझती हूँ कि कोविड की वजह से हम लोग बाहर ज़्यादा जा नहीं सकते, तो हमारे पास ले दे के यही है कि हम टीवी का इस्तेमाल ज़रा ज़्यादा कर लें। तो अगर आप वो भी करना चाहते हो आप दिन में किसी टाइम कर लो। पूरी रात जाग के मूवीज़ देखना आपकी कहीं ना कहीं हंगर बढ़ाता है, जिसकी वजह से आपका वेट बढ़ता है। तो स्टेप वन इस केस में आपने ये करना है कि आपने नौ दस बजे जागना शुरू कर देना है। अगर ये आपसे मुमकिन नहीं हो रहा तो फिर आप ये करें कि रात को जैसे सो सोने आठ नौ बजे के करीब आपने डिनर किया तो सोना आपने तकरीबन बारह एक बजे के करीब है। सोने से पहले एक तो ये कि मोबाइल बिल्कुल छोड़ देना है। आपकी ये जो ब्लू लाइट है, मोबाइल की ब्लू लाइट, ये भी आपको बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब करती है। इस पर भी मैं एक पूरी वीडियो बनाऊंगी, लेकिन मोबाइल आपने कोई दस बजे के करीब छोड़ देना है। दूसरा, बहुत अच्छी चाय होती है, जैसे चिल्तन की कैमोमाइल टी हो गई, लेवेंडर टी हो गई या हल्दी दूध हो गया, इनमें से कोई चीज़ दस ग्यारह बजे के करीब पी लें। अगर आपका वेट लॉस कंसर्न है, आप चाहते हैं कि वेट लॉस हो, तो हल्दी दूध कहीं ना कहीं इतना हेल्पफुल नहीं है जितना लेवेंडर टी और कैमोमाइल टी है, तो लेवेंडर टी या कैमोमाइल टी का इस्तेमाल कर लें। लेकिन अगर वेट लॉस इतना ज़्यादा कंसर्न नहीं है तो फिर आप हल्दी दूध लें, हल्दी दूध ज़्यादा बेहतर ऑप्शन है। हल्दी दूध लेके कोई दस ग्यारह बजे के करीब मोबाइल, टीवी सब साइड पर रख के लाइट ऑफ करके आपने सो जाना है। अगर नहीं नींद आ रही, एक दिन नहीं आएगी, दो दिन नहीं आएगी, तीन दिन नहीं आएगी, आहिस्ता आहिस्ता आपकी स्लीप साइकिल जो है वो एडजस्ट होना शुरू हो जाएगा। मोबाइल छोड़ेंगे, लाइट्स ऑफ करेंगे तो मेलाटोनिन सही से बनेगा, तो आपकी जो जैसे आप कह सकते हैं आपका स्लीप साइकिल बेहतर होगा। पहला स्टेप ये होना चाहिए टाइम पे उठना शुरू कर दें, सो जब मर्जी रहें आप टाइम पे उठना शुरू कर दें, उसी से आपको रात की नींद आपकी बेहतर हो जाएगी। अगर वो आपके लिए मुश्किल है तो फिर कोई कहवा ऐसा ले लें, क्योंकि दवाई कोई अच्छी ऑप्शन नहीं है वैसे तो। जी मेलाटोनिन एक ऐसी चीज़ है वो आपको दवाइयों की फॉर्म में भी मिल जाएगा, उससे बेहतर ऑप्शन है कि आप कोई कहवा ऐसा ले लें, कोई चाय ऐसी ले लें या कोई ज़ीरो कैलोरी कोई बेवरेज ऐसी ले लें जो कि आपको आ, कहीं ना कहीं नींद लाने में हेल्प करे। या बहुत सारे ऑयल्स होते हैं, जैसे बहुत सारी मिस्ट होती हैं, बहुत सारे ऑयल्स होते हैं जो आप तकिए पे लगाते हैं तो आपको नींद बेहतर आना शुरू हो जाती है। उन ऑयल्स का, उन मिस्ट का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर हल्दी दूध का इस्तेमाल करके आप सारे गैजेट साइड पे रख के लाइट बंद करके सो जाएं और आहिस्ता आहिस्ता विद इन अ वीक, ज़्यादा से ज़्यादा दो हफ्तों के अंदर अंदर आपका स्लीप साइकिल बेहतर हो जाएगा। वेट लॉस आप जितनी मर्ज़ी कोशिश कर लें, अगर आप अपने स्लीप साइकिल पे काम नहीं कर रहे तो कभी भी वेट लॉस अच्छे तरीके से नहीं होगा। शुक्रिया।